समनांतर चत्रभूश के विकर्णों के बारे में अभी आपने एक प्रमे पढ़ा कि समनांतर चत्रभूश के विकर्ण एक दूसरे को सम्दुभाजित करते हैं अब समनांतर चत्रभूश के विकर्णों पर आधारित कुछ उदारण भी हम हल करेंगे हमारे सामने पहला उदारण है जिसमें हमारे सामने एक प्रश्ण है एक चुरोती है वो ये है कि यदे किसी समनांतर चत्रभूज के विकर्ण बराबर है तो वह आयत होता है अभी तिक हमने पढ़ा था कि विकर्ण एक दूसरे को सम्दिभाजित करते है लेकिन वह ये शर्त नहीं थी कि विकर्ण बराबर होंगे लेकिन यदे विकर्ण बराबर होते हैं तब क्या होता है तो विकर्ण बराबर होने पर हमें ये देखना है कि क्या वह आयत होता है तो आईए हम कोशिश करें यहां देखने की तो जो चीदे हमें दी गई है वो है कि एक समनांतर चत्रभूज है A, B, C, D और उसके विकर्ण A, C और B, D है जो बराबर है विकर्ण A, C और विकर्ण B, D या डी भी ये दोनों विकर्ण आपस में लंबाई में बराबर है ये हमें दिया हुआ है और हमें सिद्ध करना है कि य दोनों जोडे बराबर है बतलब ये वाली बुजा, एस बुजा के समनांतर और बराबर है ये तो समनांतर चत्रभूज का गुड़ हुआ लेकिन आयत तब होगा जब इनके सभी कोण आयत के चारों कोण जो है त्रिभुज ABC को लेंगे अब देखिए त्रिभुज ABC एक हरे रंग का जो विकर्ण हमने बनाया है उसके साथ इस समनानतर च्रिभुज को दो भुजाएं तो हम त्रिभुज ABC और त्रिभुज ये त्रिभुज हम लेंगे जो जो लाल रंग की रेखा या विकर्ण से बनने से त्रिभुज यूँसे हम लेंगे तो हम लिखें हम पर त्रिभुज BC और अब देखिए पहला त्रिभूज याँ इस लाल रंग के विकर्ण को इन दोनों प्रिभूज घौरन में आप सुछनाय हमारे पास है आप देख रहें हैं कि हमें दिया वाई चत्रृबुज के विकर्ण बराबर है विकर्ण बराबर है यानि आप कहा सकते हैं कि इन दोनों त्रिभुजों में BD और AC बराबर है BD बराबर AC ये कथन एक हुआ वैसे ही आप देखिए कि भुजा AB भुजा DC के बराबर है यानि इस त्रिभुज की भुजा लंबी वाली AB दूसरे त्रिभुज की भुजा DC के बराबर है तो इसे भी अब लिख लें AB बराबर DC इसे हम इस त्रिभुज का पहले लिखें तो इसे हम लिखेंगे DC बराबर AB DC बराबर AB ये हमारा कतन दो हुआ और इस BC भुजा को देखिए यह जो भुजा BC है वो दोनों त्रिभुजों वो उपस्थी थे तो आप लिख सकते हैं BC बराबर BC यानि आप देख पा रहे हैं कि त्रिभुज ABC और त्रिभुज DBC में यह विगर्ण दोनों के बराबर है भुजा AB भुजा DC के बराबर है और भुजा BC दोनों त्रिभुजों में उपनिस्थ है तो हम देख रहे हैं कि इन दो त्रिभुजों में क्रमशा एक-एक भुजा हैं दूसरे त्रिभुज के एक-एक भुजाओं के बराबर है सर्वांक सम होने के लिए को लिखना होगा उनके संगत बुझाएं और संगत कोंग नहीं हैं उनका भूला कोंग ये वाला करद इस कोंग के बराबर होगा और ये जो कोड है वो इस कोड के बराबर होगा और ये जो पूरा कोड है वो इस पूरे कोड के बराबर होगा ठीक है तो अभी तो हमको पता नहीं है सम कोड है के नहीं लेकिन हम ये कह सकते हैं हाँ ये दोनों कोड आवस में बराबर है तो यहां से हमको मिलता है कोड़ A, B, C इस पूरे कोड़ को हम लिखेंगे कोड़ A, B, C बराबर कोड़ इस कोड़ को हम लिखेंगे D, C, B कोड़ D, C, B यह दुनों आपसे बराबर हैं माल लिए आपके एक कथन इसे आपके तीन लिख सकते थे और यह कथन आपका चार हुआ तो चौथा कथन हुआ जो इन कोड़ों के बारे में बात कर रहा है अब आप देखिए ज़रा यह जो दोनों कोड़ है उनकी सितिकिस प्रकार की है D, C और A, B समनांतर है और B, C, T, R, E, K, R, K, उन्हें काट रही है इस अंदर में दी आप देखिए तो आपको पता चलेगा कि यह दोनों कोड़ तिर्यक रेखा के एक और बनने वाले अंतर कोड़ है फिर से देखिए A, B और D, C समनांतर रेखा है और तिर्यक रेखा B, C, उन्हें काट रही है तो यह दोनों कोड़ तिर्यक रेखा कि एक कोड़ बनने वाले अंतर कोड़ है और इसके बारे में आपने यह पढ़ रखा है कि किसी समनांतर रेखा हो कि एक जोड़े कोड़ी कोई तिर्यक रेखा काटती है तो अंदर के जो बनने वाले अंतर कोड़ है उन दोनों को योग एक्सवसियंस होता है तो आप इन दोनों कोड़ों के बारे में लिख सकते हैं इक कोड़ A, B, C धन कोड़ D, C, B D, C, B यानि हम इन दोनों कोड़ों के बारे में बात कर रहे हैं कोड़ A, B, C और कोड़ D, C, B इन दोनों को योग होगा एकसर अस्यंस और आपने यहां पर ABC को DCB के बराबर किया है तो यहां पर DCB के जगाँ पर आप यदि ABC लिख लें तो क्या होगा कोड ABC धन कोड ABC बराबर एकसर अस्यंस और यहां साब को परणाम मिलेगा कि दो गुड़ित कोड A, B, C बराबर एक्सोसियन्स और इसके अधार आप कह सकते हैं कि कोड A, B, C कोड A, B, C बराबर एक्सोसियन्स और A, B, C आपके बराबर है D, C, B के तो आप यहाँ पर ऐसा भी लिखते हैं कोड D, C, B यानि आप देख रहे हैं कि यह जो दोनो कोड थे वो आपके से बराबर थे और इनका योग एक्सोसियन्स था यानि इनमें से प्रत्यक और नब्बे नब्बे अंस का होगा यहाँ पर आपने प्रूफ किया तो यह प्रमानित हो गया कि यह जो कोड है वो समकोड है, राइट अंगल है और यह दोनो कोड समकोड हो गए ठीक इसी तरह से आप इन दो त्रिभूजों में देखे त्रिभूज A, D, C और त्रिभूज A, D, B में यहाँ पर भी आप सिद्ध कर सकते हैं यह दोनो कोड समकोड है तो ऐसी परिस्ति में आपने देखा कि आपके सामने जो समन अंतर चत्र भूज है उनके चारों के चारों कोड मैसे प्रत्तिकोड नब्य अंश का है और नब्य अंश का होने को विज़े से आप कह सकते हैं कि यह जो चत्र भूज है जिसे आप शुरू में समान अंतर चत्रभूश कह रहे थे वो अपने विकर्णों के समान होने करण एक आयत को प्रदर्शित कर रहा है तो ये प्रूफ करना था जो आपने कर लिया